नमस्कार दोस्तों, हमारा यूट्यूब चैनल ओनलाइन एस्टूजिन प्रेकर में आपका स्वागत है आज हम परेंगे रिजनिंग का चेप्टर वाटर इमेज यह काफी इंपुटेंट है, इसमें बहुत को कन्फूजन होता है लेकिन हम जिस तरिका से आपको बताएंगे, इसमें कोई कन्फूजन नहीं है और यह इसका ट्रीक भी है चलते हैं टॉफिक पे, वाटर इमेज इसमें आकिर्थी उपर से नीचे तथा नीचे से उपर हो जाती है साथ ही, डिरेक्शन में किसी इपरकार का परिवर्तन नहीं होता है अर थात उपर में राइट है, तो नीचे में लेट होगा और उपर में लेट है, तो नीचे में राइट होगा यही सबसे बेस्ट ट्रीक है इसका अगर यह उपर में, चलिए हम इसके figure पे चलते हैं, यह figure है, अगर उपर में यह right है, तो नीचे में left होगा, अगर उपर में right है, तो यह नीचे में right होगा, direction नहीं बदलेगा, अगर उपर में यह right है, तो नीचे में right ही होगा, इसका direction नहीं बदल रहा है, यह जो हम symbol बनाए यह नीचे जल है और यह उपर ऐसे है चलिएकि इसमें दो टैप से कॉसन पूछता है एक लेटर का और एक सिंबॉल का तो लेटर यह जैड हम लिए है इसमें जो पलस मैनस दिये है यह पहचानने के लिए जैसे कि यह पलस उपर में राइट है तो यह जैड यह जो वाटर इमेज बना इसमें पलस नीचे हो गया क्योंकि इसका ट्रीक है जो उपर राता है वो नीचे होता लेकिन दिशा नहीं बदलती है पलस उपर था राइट तो यह नीचे राइट ही होगा क्या मैनस नीचे था लेट तो यह मैनस ऊपर हो गया left ही है इसका दिशा नहीं बतला है जो left है वो left ही था जो right है वो right ही था question number 2 오늘 तरेंगल है इसमें एक symbol लगा इसके अंदर बी है तरेंगल तो पहले तो उलर जाएगा आप इसके अंदर जो symbol है जो बी है बी का जो यह भाग है यह राइट है यह राइट ही होगा और यह जो सिंबॉल है निचे है यह राइट है यह राइट है यह राइट है वो राइट ही होगा और जो लेप्ट है वो लेप्ट ही होगा डियरेक्शन नहीं बदलती है यह जो रेक्टेंगल है इसके उपर एक सरकि इसी बात का बस हमको ध्यान रखना है कि जो उपर है लेप्ट वो नीचे होगा लेप्ट ही होगा लेकिन नीचे होगा जो नीचे है राइट वो उपर होगा राइट ही होगा यही इसका ट्रीक है जो उपर है उपर ही अगर राइट है तो राइट होगा अगर नीचे सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए आगे भी हम डालते रहेंगे अगर कोई कन्फूजन हो तो हमारे कमेंट वर्क्स में लिखिए हम उसको दूर करेंगे